आज की कहानी का नाम है netaji ka chashma. इस कहानी की शुरुआत होती है एक हालदार साहब से। हालदार साहब को हर पंद्रहवें दिन कंपनी के काम के सिलसिले में बाहर आना जाना पड़ता था। जब हालदार साहब बाहर जाते थे तो उनको एक कस्बे से होकर गुजरना पड़ता था। कस्बा आप ऐसे समझ सकते हो, ना वो पूरी तरह से गांव होता है, ना वो पूरी तरह से शहर होता है। कुछ ही ज़रूरतमंद चीज़ें वहाँ पे मिलती हैं। उसी तरह से उस कस्बे में भी कुछ पक्के मकान थे और छोटा सा बाजार था। एक लड़कियों और एक लड़कों का स्कूल था और एक सीमेंट का छोटा सा कारखाना था। इसके अलावा दो ओपन एयर सिनेमा घर थे। ओपन एयर सिनेमा घर कुछ इस तरह के होते हैं जहाँ पर पिक्चर को खुले में दिखाया जाता था। और एक नगर पालिका भी थी जो छोटे मोटे काम कस्बे में करवाती थी, जैसे कच्ची सड़क को पक्की करवा देना और कुछ आयोजन करवाती रहती थी, जैसे कभी सम्मेलन करवा दिया, ऐसे ही कोई ना कोई काम करवाती रहती थी। इसी नगर पालिका के किसी सदस्य ने उसी कस्बे के मुख्य चौराहे पर एक नेताजी की मूर्ति बनवा दी। नेताजी से हम सभी परिचित हैं, फिर भी जिन लोगों को नहीं पता है मैं बता देती हूँ, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी को ही कहते हैं। सुभाष चंद्र बोस जी का हमारे देश की आज़ादी की लड़ाई में बहुत बड़ा योगदान था। नेताजी स्वतंत्रता सेनानी थे। सुभाष चंद्र बोस जी ने ही आज़ाद हिंद फौज भी बनाई थी। जब भी हम सभी नेताजी का नाम सुनते हैं तो उनके दिए गए नारे याद आने लगते हैं, जैसे तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा और दिल्ली चलो। इसी तरह के कुछ नारे याद आने लगते हैं। अब कहानी पर वापस आते हैं। जब भी आप लोगों ने नेताजी की कोई मूर्ति या तस्वीर देखी होगी तो उसमें नेताजी को चश्मा जरूर लगा होगा, लेकिन उस कस्बे में जो नेताजी की मूर्ति बनी थी उसका पूरा ढांचा संगमरमर का बना था, लेकिन चश्मा प्लास्टिक का लगा था। अब हमारी ये कहानी इसी चश्मे के ऊपर आधारित है, इसीलिए इस कहानी का नाम है netaji ka chashma. हालदार साहब हर पंद्रहवें दिन जाते तो उस कस्बे के चौराहे पर एक पान की दुकान थी, उस पर पान खाते। फिर हालदार साहब की नज़र नेताजी की मूर्ति पर पड़ती है। हालदार साहब सोचते हैं कि पूरी मूर्ति तो संगमरमर की है, लेकिन चश्मा प्लास्टिक का चौड़े फ्रेम वाला मूर्ति पर लगा है। हालदार साहब को अंदर से खुशी होती है और मन ही मन सोचते हैं, वाह भाई क्या आइडिया है। दूसरी बार जब हालदार साहब कस्बे में पान खाने के लिए रुके तभी मूर्ति की तरफ देखा तो चश्मा बदला हुआ था। इस बार चौड़ा काले फ्रेम से हटकर गोल तार के फ्रेम वाला चश्मा लगा था। तीसरी बार फिर नया चश्मा था। हर बार नया चश्मा होता था। हालदार साहब को आदत पड़ गई थी। फिर एक दिन हालदार साहब ने पान वाले से पूछ ही लिया कि आखिर ये चश्मा बदलता कौन है। तभी पान वाले ने थोड़ा मुस्कुराकर कहा कि कैप्टन चश्मे वाला बदलता है। हालदार साहब कुछ समझ नहीं पाते हैं। फिर पान वाले ने समझाया कि कैप्टन चश्मे वाला चश्मा बेचता है। जब किसी ग्राहक को चौड़े फ्रेम वाला चश्मा चाहिए होता है तो मूर्ति से चश्मा उतार कर दे देता है, फिर दूसरा चश्मा पहना देता है। इसी तरह बदलता रहता है चश्मा। हालदार साहब बड़े खुश हुए और पान के पैसे देकर चले गए। लेकिन फिर वापस आकर हालदार साहब पान वाले से पूछा कि क्या कैप्टन चश्मे वाला नेताजी का साथी था या आज़ाद हिंद फौज का सिपाही था?
पान वाले ने कहा, अरे साहब, वो लंगड़ा क्या फौज में जाएगा, वो देखो चला आ रहा है। जब हालदार साहब ने देखा तो एकदम अचंभित रह गए। कैप्टन चश्मे वाला बहुत बूढ़ा मरियल सा लंगड़ा आदमी था, जो सिर पर गांधी टोपी और आंखों में काला चश्मा लगाए, एक हाथ में एक छोटी सी संदूक और दूसरे हाथ में एक बांस पर टंगे कुछ चश्मे। हालदार साहब पान वाले से पूछना चाहते थे, आखिर इसको कैप्टन क्यों कहते हैं, इसका असली नाम क्या है? लेकिन पान वाले ने कुछ भी बताने से मना कर दिया, बोला अब उसी से पूछ लो। इसी तरह हालदार साहब दो साल तक काम के सिलसिले में उस कस्बे से गुजरते रहे और मूर्ति पर हर बार अलग अलग चश्मा लगा देखते रहे। एक बार हालदार साहब कस्बे से गुजर रहे थे, तब उन्होंने देखा मूर्ति पर कोई चश्मा नहीं है और पान वाले की दुकान भी बंद थी। अगली बार भी हालदार साहब जब कस्बे से गुजरे तो मूर्ति पर चश्मा नहीं था। हालदार साहब ने पान खाया और पान वाले से पूछ ही लिया कि नेताजी की मूर्ति पर चश्मा नहीं है, क्या हो गया? पान वाले ने बड़े ही उदास मन से कहा, साहब कैप्टन मर गया। हालदार साहब बहुत दुखी हो गए और ज़्यादा देर न रुककर बस पान के पैसे दिए और चले गए। सोचने लगे, अब कौन चश्मा लगाएगा, कारीगर तो वैसे भी चश्मा बनाना भूल गया और कैप्टन भी नहीं रहा। एक कैप्टन ही देशभक्त था। पंद्रह दिन बाद फिर हालदार साहब कस्बे से गुजर रहे थे और सोचे कि मैं मूर्ति की तरफ नहीं देखूंगा और ड्राइवर से भी कह दिया, चौराहे पर पान नहीं खाएंगे, गाड़ी मत रोकना, आगे खा लेंगे। लेकिन ह्यूमन नेचर ऐसा होता है, जिस चीज़ को हम नहीं देखना चाहते वो चीज़ हम देख लेते हैं और जिस चीज़ को हम नहीं याद करना चाहते वो चीज़ हमें बार बार याद आती है। ठीक वैसे ही हालदार साहब के साथ हुआ। हालदार साहब खुद को रोक नहीं पाए और मूर्ति की तरफ देख लिया और तेज़ से चिल्लाकर गाड़ी रुकवाई और मूर्ति के पास जाकर देखा तो नेताजी की आंखों पर सरकंडे से बना चश्मा रखा हुआ था, मानो बच्चों ने बनाया हो। सरकंडे का पौधा कुछ इस प्रकार का होता है। इसी सरकंडे से बना हुआ चश्मा नेताजी को पहनाया गया था। यह सब देखकर हालदार साहब की आंखें भर आईं और इसी के साथ इस कहानी का यहीं पे अंत हो जाता है। netaji ka chashma कहानी कैप्टन चश्मे वाले के माध्यम से देश के करोड़ों नागरिकों के योगदान को रेखांकित करती है, जो इस देश के निर्माण में अपने अपने तरीके से सहयोग करते हैं। कहानी यह बताती है कि बड़े ही नहीं, बच्चे भी इसमें शामिल हैं। अगर आप ICSE class 10th Hindi की और भी ऐसी कहानियाँ देखना चाहते हैं तो इस प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं।